दोस्तों, मार्केट जैसे छोले घर में कौन नहीं बनाना चाहता और उसके जैसा स्वाद और कलर पाने के लिए हम क्या-क्या मशक्क़त नहीं करते। कभी हम छोलों को चाय की पत्ती के साथ उबालते हैं तो कभी आंवले के साथ, जिससे कि उनका प्रॉपर काला कलर आ जाए जैसे कि मार्केट में मिलता है। बट आज मैं आप सबको छोले की ये रेसिपी बताने वाली हूँ जिसमें हम बिना कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट डाले हुए बाज़ार जैसे काले छोले घर में बना सकते हैं और वो भी बहुत ही सिंपल तरीके से। तो चलिए देख लेते हैं इसके लिए हमको क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी और एक मेन चीज़ है जिसका इस्तेमाल करके हम छोलों को काला करेंगे। तो चलिए देखते हैं।
Hello everyone, welcome back to Richa's Manor.
तो यहाँ पर छोलों को मैंने पहले से ही बॉईल कर लिया है। यहाँ पर मैंने लिए थे 200 ग्राम काबुली चने और इसको मैंने आधे छोटे चम्मच नमक और 2 से 3 चुटकी सोडा के साथ पानी डालकर बॉईल कर लिया है। कम से कम इसको हमें एक सीटी आने के बाद 20 मिनट तक धीमी आंच पर बॉईल करना है, जिससे कि अच्छी तरीके से पक जाए और अच्छे से गल जाए। तो चलिए आगे का स्टेप देख लेते हैं। तो यहाँ पर जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है जिससे हम अपने छोलों को काला करेंगे वो है ये लोहे की कढ़ाई। तो अगर आपके पास लोहे की कढ़ाई है तो आप बिना किसी और मशक्क़त के अपने छोलों का कलर एकदम अच्छे से काला बना सकते हैं। तो कढ़ाई को मैंने गरम कर लिया है और उसके अंदर मैंने 5 से 6 बड़े चम्मच डाला है सरसों का तेल और 3 से 4 डाले हैं मैंने इसमें बे लीव्स यानी तेज पत्ते, 2 सूखी हुई लाल मिर्चें और एक छोटा चम्मच मैंने इसमें इस्तेमाल किया है जीरा। तो इन सब चीज़ों को थोड़ा अच्छे से फ्राई हो जाने देना है। खड़े मसाले भुन जाने के बाद हम इसमें सबसे पहले ऐड करेंगे सूखे धनिए का पाउडर। तो यहाँ पर मैं 3 छोटे चम्मच सूखा धनिया पाउडर यूज़ कर रही हूँ और इसको अच्छी तरीके से हमें फ्राई करना है और उसके बाद इसको आधे मिनट तक भून लेना है। और इसके बाद यहाँ पर मैंने 2 मीडियम साइज़ का जो प्याज है इसको रफली चॉप करके ले लिया है और इसको हम फ्राई करेंगे। तो प्याज डालने से पहले ही हमें सूखे धनिए का पाउडर डालना है और ये भी एक इंपॉर्टेंट स्टेप है आपके छोलों को काले करने के लिए। तो अब हम प्याज को अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पर मैं एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी का भी यूज़ कर रही हूँ। तो प्याज डालने के बाद थोड़ी देर के बाद हम कसूरी मेथी डाल लेंगे साथ में और फिर दोनों को साथ में भूनेंगे। और अब आप देख सकते हो कि जो हमारा प्याज है ये कितने अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो अब इसके अंदर हम डालेंगे टमाटर पिसा हुआ। तो यहाँ पर मैंने 3 मीडियम साइज़ के टमाटर को पीस लिया है और बहुत ज़्यादा फाइन पेस्ट नहीं बनाना है। आप देख सकते हो कि हल्का दरदरा सा ही मैंने इसको पीसा है। और इसके ऊपर हम यूज़ करेंगे हींग। तो हींग मैंने पहले तड़के में नहीं डाली थी, उसका भी एक रीज़न है कि पहले तड़के में डालने से हींग थोड़ा सा जल जाती है, बट अगर हम टमाटर के साथ इसको यूज़ करते हैं यानी हल्का सा पानी डालकर आप इसको यूज़ करते हैं तो इसका फ्लेवर जो है किसी भी सब्ज़ी या छोले में आप डालोगे तो इस तरीके से यूज़ करने से इसका फ्लेवर अलग ही बिल्कुल स्वाद देता है।
इसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे हल्दी पाउडर। तो यहाँ पर मैंने एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है और ये रहा मेरा chole masala. तो इस छोले मसाले को हम लेंगे दो से ढाई बड़े चम्मच। और देख सकते हो आप, मैंने ढाई बड़ा चम्मच इसमें chole masala ले लिया है। और अब यहाँ पर मैं यूज़ करने जा रही हूँ रेड फूड कलर और ये बिल्कुल ऑप्शनल ऑप्शनल है। अगर आप चाहो तो डाल सकते हो, वरना आप इसको बिल्कुल स्किप कर सकते हो। तो यहाँ पर एक चुटकी मैंने खाने का रेड कलर ले लिया है और अब सब चीज़ों को मिक्स करके हम भूनेंगे। इसमें मैंने एक छोटा चम्मच नमक का भी यूज़ किया है। यहाँ पर मैंने चूँकि एसडीएस मसाले का यूज़ किया है तो इसमें से आप देख सकते हो पहले से ही छोले मसाले में नमक पड़ा होता है तो मैं एक्स्ट्रा नमक का यूज़ नहीं कर रही हूँ। इन सारे छोलों के लिए मैंने यहाँ पर एक चम्मच, एक छोटा चम्मच ही नमक डाला है, चूँकि छोले मसाले में भी पहले से नमक था। अगर आप कोई और सा chole masala यूज़ कर रहे हो तो आप नमक एक्स्ट्रा डाल सकते हो प्रॉपर जितना आपको छोले में ज़रूरत है। तो अब मुझे टमाटर को अच्छी तरीके से पकाना है तो यहाँ मैं ढककर टमाटर को अच्छे से पका रही हूँ और आप देख सकते हो कि टमाटर बहुत ही अच्छे से पक चुका है और साथ में भुन भी चुका है। सारा तेल मसाले ने छोड़ दिया है, इसका मतलब हमारा मसाला बहुत ही अच्छे से पक चुका है और इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है। अगर आप छोले या कोई भी ऐसी स्पेशल चीज़ बना रहे हो तो आप उसके मसाले को भूनने में बहुत अच्छा सा समय दीजिए, तो आपका जो भी चीज़ आप बना रहे हो, सब्ज़ी या छोले वगैरह, वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। तो अब यहाँ पर मैं डालने जा रही हूँ एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और ये भी एक अलग तरीका है अदरक लहसुन का पेस्ट बाद में यूज़ करने से इसका फ्लेवर आपके किसी भी सब्ज़ी या छोले में बहुत ही अलग सा स्वाद देता है। अगर आप पहले से इसको डाल दोगे तो ये उतना अच्छा स्वाद नहीं दे पाता। यहाँ पर मैंने एक छोटा चम्मच गरम मसाला और एक से डेढ़ छोटा चम्मच मैंने आमचूर का पाउडर यूज़ किया है और सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। मसाला हमारा लगभग तैयार हो चुका है। आप देख सकते हो कितना अच्छा ये भुनकर तैयार हुआ है और इसका कलर भी बहुत ही अच्छा सा ब्लैक सा आ रहा है। तो धीरे धीरे जैसे जैसे ये पकता जाएगा लोहे की कढ़ाई में, ये अपने आप से इसका कलर चेंज होता जाएगा। अब आप देख सकते हो इसका कलर और भी डार्क हो चुका है, यानी ब्लैकिश सा हो गया है। तो ये एक एक secret टिप है आपके लिए कि अगर आपके पास लोहे की कढ़ाई है तो आप अपने छोलों को बिना किसी एक्स्ट्रा चीज़ का यूज़ किए हुए काला बना सकते हो। तो अब मैंने अपने उबाले हुए छोले इसमें ऐड कर दिए हैं और अब इसको हम ढककर पकाएंगे।
तो करीब 20 मिनट तक हमें छोलों को धीमी आंच पर पकाना है, जिससे कि मसाले का फ्लेवर और उसका कलर अच्छे से छोलों के अंदर आ जाए। और, और अगर इस बीच में हमें पानी की ज़रूरत पड़ी तो हम पानी गर्म करके थोड़ा सा इसमें ऐड कर सकते हैं, और नहीं तो इतना भी काफ़ी होगा। हम थोड़े से ड्राई से छोले बनाएंगे तो 20 मिनट तो हमें इसको पकाना है धीमी आंच पर।
तो छोलों को पकते हुए करीब 15 मिनट हो चुके हैं और अभी आप देख सकते हो कि इसमें पानी थोड़ा सा ज़्यादा अमाउंट में दिख रहा है। अब हमें क्या करना है कि छोलों को हमें मार्केट जैसा बनाने के लिए एक कलछी लेनी है और उससे इस तरीके से छोलों को हल्का हल्का सा मैश कर देना है, जिससे कि जो ग्रेवी है ये गाढ़ी होती जाएगी और कहीं कहीं पर फूटे फूटे पीसेस मिलेंगे आपको छोले पर, छोले के, और कहीं कहीं पर प्रॉपर आपको छोला मिलेगा। तो ये एक तरीका secret recipe होती है मार्केट वाले छोलों की। आप देखोगे जब भी आप मार्केट में छोले लोगे तो हर छोला प्रॉपर आपको खड़ा खड़ा नहीं दिखाई देगा, कहीं कहीं पे मैश किया हुआ दिखाई देगा। तो अब इसको मैश करने के बाद वापस हम इसको पकने के लिए रख देंगे और, और 10 से 15 मिनट हम इसको और पकाएंगे और उसके बाद हम गैस को बंद कर देंगे। तो गैस मैंने बंद कर दी थी और 5 से 7 मिनट बाद हम इसको खोलेंगे तो आप देखिएगा कि ये कितने अच्छे से गाढ़े गाढ़े बिल्कुल Market Style के छोले बनकर तैयार हुए हैं और बिना किसी एक्स्ट्रा एफर्ट के यहाँ पर हमने इसका ब्लैक कलर अचीव कर लिया है। अब यहाँ पर मैं 3 से 4 हरी मिर्चें इसमें ऐड कर रही हूँ। आप चाहो तो हरी मिर्चों को फ्राई करके भी ऐड कर सकते हो, बट मैंने इसको यूँ ही डाल दिया था और ये थोड़ी देर में सॉफ्ट हो जाती हैं। तो बस आप देख सकते हो कितने अच्छे छोले बनकर तैयार हुए हैं। यहाँ पर मैंने इसको बहुत ज़्यादा ग्रेवी वाला नहीं बनाया है। हमारे यहाँ पर chole bhature थोड़े से ड्राई ही पसंद किए जाते हैं, बट अगर आप इसको चावल के साथ सर्व करने वाले हो तो आप इसमें ग्रेवी थोड़ी सी ज़्यादा रख सकते हो। I hope आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। आगे भी बने रहिएगा मेरे चैनल पर और भी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ देखने के लिए। Thank you so much for watching.